हेलो फ्रेंज, स्वागेत आप सभी का हमारे चैनल में तो दोस्तो इस वीडियो में हम डिस्केस करेंगे इसके स्टेट कोटा की कट ओफ और आपको मैं स्टेट कोटा की कट ओफ फाइनली जो स्टेट ने रिलीज किया उसी साब से दिखाऊंगा कि 45 आप जन रेंक पे भी जनरल कैटिकरी को MBBS मिल जाता है उसके साथ दोस्तो ओफिशल कट ओफ जिसके स्टेट ने रिलीज किये किस कैटेगरी की रिलीज इन सब डिटेल्स का इस वीडियो में डिसकस करने वाले हैं तो जो स्टुडेंट से स्टेट कोटा के लिए वेट कर रहे हैं स्टेट कोटा की काउंसलिंग, कट ओफ सें सब चीजों के बारे में उनके लिए बहुत इंपोर्टन वीडियो होने वाला है तो दोस्तों मेरे सामने आप देख सकते हो विजयवाडा के लिए जो कट ओफ है तो फाइनली विजयवाडा की कट ओफ फाइनली रिलीज हो चुकी है जी हां दोस्तों तो नीट में उन्होंने क्या क्या दा फोलोईंग अर लास्ट रंक उप नीट यूजी 2019 विजयवाडा ने बेसिकली यहां पे डिकलियर कर दिया है और दोस्तों ने यह बता दिया है कि जो आपकी कट ओफ है वो लास्ट रे कितनी कट ओफ गई थी क्योंकि बच्चों को बहुँए था कमपेरेजन होता है कि लास्ट रे कट ओफ कितनी गई थी तो फाइनली जो आंदरप्रदेश का स्टेट मेडिकल बॉर्ड काउंसलिंग है उसने आंदरप्रदेश की स्टेट कोटा के हिसाब से जो कट ओफ है वो आपके सामने स्क्रीन पे रखी है तो उन्होंने बोलाए कि ये कट ओफ उन्होंने इस बार रिलीज किये कि 2019 में कितनी गई ताकि parents और students को पता चल सके कि किस rank लगबग किस rank तक आपको स्टेट कोटा के college मिल सकते है तो दोस्तों आपको एक बात पता देना चाहता हूं कि rank की जो cut off होती है वो basically almost same जाती है अगर आप देखोगे तो पिछले साल जैसे इस साल के हम comparison करते हैं तो marks change होते हैं suppose आपके मैं बात करता हूँ कि last year 590 marks पे 10,000 all India rank आई थी बट इस बार आपके अगर 603 ये 604 number है तो भी आपकी 18-19,000 rank आ रही है all India basis पे तो marks पे आपको comparison नहीं करना कि किस marks पे होगा आपको द्यान देना कि आपकी all India rank क्या थी और जो एक cut-offs होती है दोस्तों state quota की वो almost same जाती है जो last year का rank गया था suppose जैसे किसी अब आप ऐसे बोलोगे कि comparison में हम जैसे कि जैसे ये मान के चलोगे किसी state का last year comparison में 40,000 गया तो इस बार ऐसा हो सकता है कि वो 42 तो चला जाए 39,000 चला जाए लेकिन वो 40 के आस पास state quota की cut-off जाती है तो दोस्तों ये है आंदर प्रदेश ने जोगा medical counseling है state quota के लिए उन्होंने last year के release कर दिये ताकि आप देख सको कि आपको किस rank पे कौन सी category में मिल सकता है तो दोस्तों आप देख सकते हो कि general category में जैसे उन्होंने दो region defined किया एक AU region defined किया था एक SUV region defined किया था तो उसमें बोला कि open category में जिस candidate की general में जो rank थी दोस्तों वो आप देख सकते हो कि जिसकी 38,364 rank थी उसको general में call MBBS की cut-off जो थी वो फाइनली उनको college मिल चुका था उसी फिरकार दोस्तों अगर आप सारी cut-off यहां पे देखोगे तो उन्होंने सारी यहां पे दिखाई है जैसे अकर हम AU region की बात करें तो general की cut-off open category में 38,364 थी EWS में थी 38,358 BCE में थी 55,883 BCB में थी 64,863 BCC में थी 63,439 BCD में थी 44,338 BCE cut-off was 11,16,764 same like SCRST category guys you can check here on the screen also that for SC category this cut-off was around 11,654 for ST category it was 149,673 उसके बाद दोस्तों अगर हम SUV region की बात करते हैं आंतरपरदेश की बात हुरी है दोस्तों यह तो आंतरपरदेश में अगर SUV region की बात करते हैं तो for the general category this cut-off was 44,866 for open category EWS it was 45,017 for BCA category it was 71,565 for BCB it was 59,577 for BCC 73,134 and for BCD category this cut-off was 61,845 तो दोस्तों जब अटावर category exists in the state quota of अंतरपरदेश all category are listed here आपने आप स्क्रीन पे देख सकते हो और आप ये भी देख सकते हो कि आप general की अगर हम बात करें तो 44 for 38,000 पे भी बच्चों को अच्छे अच्छे जो cut-off के हिसाब से MBBS का जो admission है वो मिल चुका है और ये MBBS admission की sheet मैंने आपके सामने है आप पब्लिश किये 2019 की है अब अगर हम बात करते हैं तो इस बार पी MBBS के पूरी possibilities है आपको मिल जाएगा उसका reason ये है कि इस बार क्या हुआ है कि total number of seats बड़ी MBBS में almost 3000 seats all over India बड़ी हैं और उस से साब से जो seat बढ़ती है उसमे 85 maximum share तो state quota का आता है सिर्फ 15% इस ये अशा होता है जो AIQ में जाता है बाकि maximum share state quota भी जाता है तो उससे बहुत बड़ा impact होगा तो इस बार जैसे अगर open category की बात करें तो in general category this rank can go up to 39,500 in open category EWS this rank can go around 39,000 guys for BCA this can go around 57,000 for BCB this for BC category BCB category this can go around 65,500 for BCC this can go around 66,000 for BCD this can go around 45,700 for SC category this can go around 120,000 approximately for SC category and if you talk about the ST category this can go around 15,000 in ST category so दोस्तों this is the last year cutoff and whatever the expected cutoff I have already told you in this particular video so in next video we will discuss the other states cutoff की last year की cutoff क्या रही थी और इस बार expected cutoff क्या होने वाली थी तो ये थी आंदर प्रदेश की तो मैं आपको बता देता हूँ ये आंदर प्रदेश की cutoff है अगर आपको इसकी official website है तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको इसकी official website पे भी जाके cutoff चेक कर सकते हैं उसकी detail मैं आपको description में दे दूँगा जहां से आप ये पूरी expected cutoff निकाल सकते हैं तो उम्मित करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई क्योंकि अगले वीडियो में आऊँ कब मैं next state quota की cutoff की साब से अगर आपको कुछ ट्रिपने state के बाल में पूछने हैं अगर आपको कुछ ट्रिपने state के बाल में पूछने हैं अगर आपको कुछ ट्रिपने state के बाल में पूछने हैं just put your comments below this video I will put the expected cutoff this year and the previous year cutoff for NEET state quota in 85% reservation thank you guys thank you for watching this video